तो hello guys, welcome back to carosiast. एक बार फिर से मैं आप लोगों का स्वागत करता हूँ आज की इस नई वीडियो के अंदर। आज की इस नई वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Hyundai Creta के बारे में। Hyundai Creta जब 2016 में लॉन्च हुई थी तब से ये इंडियन मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी है और लास्ट ईयर इसके अंदर एक और सेकेंड जनरेशन का अपडेट मिलने के बाद इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जो फीचर्स वगैरह हैं वो ऐड कर दिए गए हैं। काफ़ी जो डिज़ाइन है उसको इंप्रूव किया गया है पहले के मुकाबले। और फिलहाल जो है Hyundai ने रशिया के अंदर क्रेटा का जो facelift है उसको लॉन्च किया और उसका एक टीवीसी जो है वो रिलीज़ किया है। तो आज हम बात करेंगे जो ये क्रेटा का facelift जो कि आने वाले टाइम पे इंडिया में भी आने वाला है बहुत जल्द, तो इसके अंदर क्या क्या जो चेंजेस हैं वो हुए हैं और क्या क्या जो फीचर्स है वो आप इंडियन मार्केट के अकॉर्डिंगली इसके अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो के अकॉर्डिंग हम ये देख सकते हैं कि जो इसका फ्रंट डिजाइन है उसको कंप्लीटली ट्वीक किया गया है। जैसे अभी वाली डिज़ाइन थोड़ी सी पोलराइजिंग है, या तो लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है, बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही, लेकिन जो नई वाली डिज़ाइन है उसको थोड़ा सा कम पोलराइजिंग बनाया गया है। इसकी जो ग्रिल है उसकी साइज़ और शेप को चेंज किया गया और जैसे अल्काजर के अंदर क्रोम स्लेटेड ग्रिल आती थी वैसे इसके अंदर ब्लैक कलर की स्लेटेड ग्रिल जो है वो इसके अंदर हमें देखने को मिलेगी। उसके साथ इसका जो फ्रंट बम्पर है और जो सिल्वर सीट प्लेट है उसको भी रीडिज़ाइन किया गया है। अभी पहले के मुकाबले और ज़्यादा एलिगेंट और स्पोर्टी जो है देखने को मिल रही है। उसके साथ अगर साइड में आए तो साइड के अंदर कोई भी ऐसा कोई मेजर चेंज नहीं किया है। इसके अंदर हमें रीडिज़ाइंड अलॉय व्हील जो है वो देखने को मिलते हैं। रियर की साइड में आए तो रियर की साइड में हमें जो रियर बम्पर है और जो टेल गेट है उसको कंप्लीटली रीडिज़ाइन किया गया है और अभी पहले के मुकाबले मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिखने लगे हैं। इंटीरियर के अंदर एज सच कोई भी ज़्यादा बड़ा नहीं किया गया है। इसके अंदर हमें ऑल ब्लैक कैबिन की थीम या फिर जो अल्काजर के अंदर ब्लैक और ब्राउन कलर की थीम आती है वही Hyundai Creta का जो अगले वाला facelift है उसके अंदर हमें देखने को मिलेगी। रशिया के अंदर Hyundai Creta जो है वो दो पेट्रोल इंजन ऑप्शंस के साथ आती है। एक है 1.6 लीटर का पेट्रोल इंजन और एक है 2.0 लीटर का पेट्रोल इंजन। ये दोनों इंजन नेचुरली एस्पिरेटेड है। जो छोटा वाला इंजन है वो प्रोड्यूस करता है 123 हॉर्स पावर्स और 150 न्यूटन मीटर का टॉर्क, और जो बड़ा वाला इंजन है 2.0 लीटर्स का वो प्रोड्यूस करता है 150 पी एस की पावर और 191 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क। इन दोनों के साथ हमें 6 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स और 6 स्पीड का जो ऑटोमेटिक टॉर्क कन्वर्टर गियर बॉक्स है वो देखने को मिलता है। और रशिया के अंदर इसके अंदर हमें ऑल व्हील ड्राइव का जो पावर ट्रेन है वो भी देखने को मिल जाती है। तो अब हम बात करते हैं ये जो facelift जब इंडिया में लॉन्च होगा तो इसके अंदर क्या क्या जो फीचर्स है वो आप इसके अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो इसके अंदर जैसे अभी क्रेटा इंडियन मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा फीचर लोडेड कार है और इसी कारण से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी है। लेकिन अब जो राइवल्स इसके आ रहे हैं जैसे कि एम जी एस्टर हो गया या एक्स यू वी सेवन डबल हो गई, जिनके अंदर इतने सारे फीचर्स जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उन्होंने ऐड किए हैं, तो कंपटीशन धीरे धीरे Hyundai Creta के लिए और ज़्यादा टफ होता जा रहा है। तो हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि Hyundai जो क्रेटा को इस बार और ज़्यादा फीचर लोडेड बनाएगा। इसके अंदर जो एम जी एस्टर और एक्स यू वी सेवन डबल दोनों का यू एस बी है जो कि एडास है वो हमें इसके अंदर देखने को मिलता है। एडास एक तरीके से एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम है जो कि मतलब काफ़ी ज़्यादा सेफ्टी फीचर्स आता है और ऑटोनोमस ड्राइविंग जो है उसको भी सपोर्ट करता है। तो वो भी अब हमें Hyundai Creta का जो facelift आने वाला है उसके अंदर देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये अब एक तरीके की मार्केट के अंदर कम्पीट करने के लिए रिक्वायरमेंट हो गई है। एम जी एस्टर की प्राइसिंग भी आप लोगों ने देखी क्रेटा के ऑलमोस्ट सेम है, मतलब क्रेटा से और ज़्यादा सस्ती है। उसके बाद भी इसके अंदर हमें एडास देखने को मिल रहा है। एक्स यू वी सेवन डब्ल्यू जो है उसके अंदर भी हमें एडास देखने को मिल रहा है। तो उस हिसाब से जो क्रेटा है उसके लिए भी अब एडास जो एक काफ़ी बड़ी नेसेसिटी बन चुका है।
अगर पावर ट्रेन की चेंजेस की बात करें तो इसके अंदर कोई भी मेजर चेंजेस हमें पावर ट्रेन में नहीं देखने को मिलेंगे। इंडिया के अंदर जो Hyundai Creta है वो तीन इंजन ऑप्शन के साथ आती है। इसके अंदर हमें एक हमें मिलता है 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन नेचुरली एस्पिरेटेड है, जो कि एक हमें मिलता है 1.5 लीटर का डीजल इंजन और एक हमें मिलता है 1.4 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन। जो नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन है वो प्रोड्यूस करता है 115 पीएस की पावर और 144 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क। इसके साथ हमें सिक्स स्पीड का मैनुअल गियरबॉक्स और एक सीवीटी ऑटोमेटिक गियरबॉक्स देखने को मिल जाता है। अगर डीजल इंजन की बात करें तो वो प्रोड्यूस करता है 115 पीएस की मैक्सिमम पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क। इसके साथ हमें सिक्स स्पीड का मैनुअल गियरबॉक्स और सिक्स स्पीड का जो टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक गियरबॉक्स है वो देखने को मिल जाता है। और अगर अब हम आए 1.4 लीटर के टर्बो पेट्रोल इंजन पे तो वो प्रोड्यूस करता है 140 पीएस की पावर और 242 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क और इसके साथ हमें सिर्फ सेवन स्पीड का डीसीटी ऑटोमेटिक गियरबॉक्स ही देखने को मिलता है। अगर बात करें इसकी एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट की तो वो रहने वाली है, क्योंकि अभी जैसे लास्ट ईयर ही मार्च 2020 के अंदर इसको सेकेंड जनरेशन का अपडेट मिला था, तो उस अकॉर्डिंग ये कार अभी सिर्फ 1.5 ईयर्स के आसपास ही एज्ड है। तो हम इस फेसलिफ्ट को 2022 के सेकेंड हाफ या फिर जो 2023 है उसके फर्स्ट हाफ के अंदर लॉन्च होने का एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you.